हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूँ Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे? तो बच्चों, आज की कहानी का नाम है घमंडी मोर और सारस। बच्चों, ये तो आप जानते ही हो कि मोर बहुत सुंदर पक्षी होता है। मोर को इंग्लिश में पिकॉक कहते हैं। ये हमारे देश का राष्ट्रीय पक्षी यानी कि नेशनल बर्ड है। इसका वैज्ञानिक नाम पैवो क्रिस्टेटस है। तो बच्चों, आज की कहानी एक मोर की ही है, जिसे अपनी सुंदरता का बहुत घमंड था। एक जंगल में बहुत से पक्षी और जानवर रहते थे। उसी जंगल में एक मोर भी रहता था, जिसका नाम था पीकू। वह बड़ा ही घमंडी था। उसे अपनी सुंदरता का बहुत घमंड था। वह रोज नदी के किनारे जाता और पानी में अपनी परछाई देखकर बहुत खुश होता था। वह मन ही मन सोचता था कि जरा मेरी पूंछ तो देखो कितनी सुंदर है, जरा मेरे पंख तो देखो कितने मनमोहक हैं, मैं तो दुनिया का सबसे सुंदर पक्षी हूँ। यही सोचकर वह मन ही मन बहुत खुश होता था और दूसरे पक्षियों और जानवरों पर अपना हुक्म चलाता था। वह सोचता था कि सभी को उसकी बात माननी चाहिए। इसी कारण सब उससे जलते थे और इसी कारण उसका कोई दोस्त भी नहीं था। वह दिन भर यही गाना गाता घूमता था, मैं तो मोर हूँ मोर, मेरी सुंदरता के आगे न टिक पाता कोई और। एक दिन जब मोर नदी के किनारे अपनी परछाई देख रहा था तो उसकी मुलाकात एक सारस यानी कि स्वान से हुई। सारस को देखकर मोर ने कहा कि तुम तो कितने रंगहीन पक्षी हो, तुम्हारे पंख तो एकदम सीधे साधे और सफेद हैं, तुम्हारे शरीर का रंग भी बिल्कुल सुंदर नहीं है, तुम तो बिल्कुल धुले हुए कपड़ों जैसे सफेद दिखते हो, और मैं तो मोर हूँ मोर, मेरी सुंदरता के आगे न टिक पाता कोई और। तो सारस ने कहा कि हाँ दोस्त, तुम्हारे पंख तो सचमुच बहुत सुंदर हैं। इतने सुंदर पंख तो मैंने कभी भी किसी भी पक्षी के पास नहीं देखे, परंतु क्या तुम अपने इन पंखों से मुझे उड़कर दिखा सकते हो? फिर सारस ने कहा कि सुंदरता ही सब कुछ नहीं होती, बात तो उपयोगिता की है। तुम अपने पंखों से ऊंची उड़ान नहीं भर सकते, जबकि मैं अपने पंखों से आसमान में बहुत ऊंचाई तक उड़ सकता हूँ। और ऐसा कहकर वह सारस आकाश में बहुत ऊंचाई पर उड़ता चला गया और मोर उसे टुकुर टुकुर देखता ही रह गया और सोचने लगा कि काश मैं भी अपने पंखों की मदद से उड़ पाता। वह यह भी सोचने लगा कि ऐसी सुंदरता किस काम की, जब मैं पक्षी होकर उड़ ही नहीं सकता।
तो बच्चों, moral ऑफ द स्टोरी ये है कि हमें कभी भी अपनी सुंदरता का घमंड नहीं करना चाहिए। किसी भी चीज़ का सुंदर होने से ज़्यादा उसका उपयोगी होना ज़रूरी है। हर सुंदर चीज़ उपयोगी हो यह ज़रूरी नहीं है। तो आपको ये कहानी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और हाँ, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना। Okay, bye bye, take care.